बिस्मिल्ला इरह्मान इरहीम आज हम विजन्स माथिमेटिक्स की क्लास में एक्ससाय 7.1 का कॉच्छन अबर 12 स्टाट करेंगे कॉच्छन अबर 12 A है 1,2,1,3,5,0,4,0,3 B है 2,3,2,0,4,1,5,1,2 अब हम इसमें सबसे पहले A,B, फिर B है कि आप प्रूफ करेंगे कि A,B not equal to A,B की अब हम सबसे पहले A,B को स्टाट करते हैं A,B को मुल्टिप्लाइ करते हैं A मारे पास है 1,2,1,3,5,0,4,0,3 इसी तरह से B है हमारे पास 2,3,2,0,4,1,5,1,2 अब हम इसको मुल्टिप्लाइ करेंगे 1st row,1st column लेकिन 1 को मुल्टिप्लाइ करते हैं 2 के साथ फिर प्लस 3 को 3 के साथ फिर 4 को 2 के साथ 1 को 2 के साथ प्लस 3 को 3 के साथ और 4 को 2 के साथ फिर 2 फिंगर के gap छोड़ के फिर इसी तरह से अब जिस तरह 1st column के साथ की है ना इसी तरह से 2nd column के साथ भी प्ल्टिप्लाइ करना है जैसे 1 को 0 के साथ फिर 3 को 4 के साथ फिर फिर प्लस 4 को 1 के साथ फिर इसी तरह से हैं अब 2nd column को भी कर लिया हैं जैसे 1 को 5 के साथ प्लस 3 को 1 के साथ प्लस 4 को 2 के साथ अब अब हमने सब से पहले हैं 1st row को 1st column के साथ यहां तक फिर row 1st ED 2nd column के साथ फिर row 1st ED उसको 3rd column के साथ multiply का जी अब आगे टेकनीक से जो ना साथ कर सकें अब दूसरी row के हैं यहां पर 2, 5, 0 तो आप ऐसे लिखनें 2, 5, 0 इस तरह से लिखें ना कि जैसे बांदी तरह पहले नमबर पे है 2 और इस तरह से दूसरे ब्लैंक सोड़ते रहें फिर 2, 5, फिर दूसरे नमबर वाला फिर 0 फिर इसे तरह से दर भी लिखें 1, 3, 1, 0, 3 फिर यहां पर भी 1, 0, 3 यहां पर भी 1, 0, 3 यह लिख लिखें आप लोग ने फिर इसके बाद आप करना किया है यह जो सेके नमर पर 2 है इधर और इधर 2, 2 डाल दो यहां पर 3 यहां पर 2, यहां पर 2 यहां पर 0, यहां पर 0 यहां पर 4, यहां पर 4 यहां पर 1, यहां पर 1 यहां पर 5, 5 1, 1, 2 इस step की समझ आई अब आप लोग ने इसको simplify कर देना 2 plus 9 plus 8 यहां से 0 plus 12 plus 4 यहां से 5 plus 3 plus 8 यहां से 4 plus 15 plus 0 0 plus 20 plus 0 10 plus 5 plus 0 यहां पर 2 plus 0 plus 6 यहां से 0 plus 0 plus 3 यहां से 5 plus 0 plus 6 अब इसको आप पिल्कुलेटर पे प्लास करें अब प्लास करने के बाद अब प्लास करने के बाद plus 12 plus 4 16 5 plus 3 plus 8 plus 8 16 15 4 19 20 15 26 3 23 और 11 इस तरह से मारे पास A, B का अंसर आजाता है यहां अब हम देख लेते हैं किस का अंसर क्या है 12 नहीं बुक है नहीं इसलिए ज़रा थोड़ा सा अंसर वारा चेक आजने इच्छी तरह सा 19 19 19 16 23 16 15 11 यहां पर 26 अच्छा ठीक है ठीक है यहां पर 2 और 6 यह इटाते है आंसर में यहां पर एक है इस तरह से मारा 12 का पहरा पार साल हो गया और इसका आंसर भी ठीक है अब हम सेकंड पार इसका तरह सेकंड पार क्या है B और A B और A पॉपस में multiply करना है B A को B यह हमारे पास 2 3 2 0 4 1 5 1 1 2 1 2 1 3 5 0 4 0 3 3 अब उसी तरह से को multiply का देंगे First row First column 2 अब आप लिपास क्या आजएगा First row First column 2 को multiply 1 के साथ Plus 0 को 2 के साथ Plus 5 को 1 के साथ Now multiply करें 2 को 1 के साथ 0 को 2 के साथ Plus 5 को 1 के साथ 2 2 2 3 2 2 3 0 5 5 0 2 2 2 4 0 0 0 0 0 0 0 0 0 5 को 3 के साथ देख 2 को 4 0 को 0 Plus 5 को 3 के साथ अब First row को अमने First column से भी multiply कर दिया First row को 2nd column के साथ First row को 3rd column के साथ 3 4 1 अगर आप इसको भी इसी तरसे multiply करें तो थोड़ा सा tough हो जाता है Confused हो जाते है इस confidence से बच्चे के लिए एक easy सा तरीका में आपको उताती हूं यहां से आप देखें यह 3 4 1 सेकंड ही है ना आप इदे लिखने 3 4 4 1 यहां पर भी लिखने 3 4 4 1 यहां पर लिखने 3 4 4 1 अब यह देखें second row जो ना लिखनी हमने अब हम लिखेंगे 3rd row भी इसी तरह से 2 आप रोग आराम से लिखें साथ notes भी बनाते जाएं अच्छी तरह से मैं आपको एक दो मावे मुकमल गरवा होगी है 2 1 और 2 अब आपने यहां पर यहां पर यहां पर ब्लैंक छोड़ी तो यहां पर क्या क्या फिल करना है यहां पर देखें second number पर 1 है यहां पर 1 है यहां पर भी 1 यहां पर 2 है तो यहां पर भी 2 पूट करेंगे और यहां पर भी 2 यहां पर 1 यहां पर 1 यहां पर पूट करेंगे 3 और यहां पर 3 यहां पर second one पर क्या 5 और यहां पर भी पूट करेंगे 5 और यहां पर 0 और यहां पर पूट करनेंगे 4 और 4 यहां पर 0 और 0 यहां पर 3 और 3 अब हम इसको साल्व करने के बाद साल्व करके मारे पास आंसर आ जाता है 2 प्लस 0 प्लस 5 यहां पर कितना आ जाता है 6 प्लस 0 प्लस 0 yamper 40 is 8 plus 0 plus 15, yamper 3 plus 8 plus 1, 9 plus 20 plus 0 यापर 12 plus 0 plus 0 plus 3 यापर 2 plus 2 plus 2 6 plus 5 plus 0 यापर 4 to the 8 plus 0 plus 6 अभी इंको एड करने हैं यापर आजेगा 7 यापर 6 15 और 23 यापर 12 यापके पस 29 12 और 3 यापके पस आजे 15 15 6 11 अब हम इसका आंसर चेक कर लेते हैं 12 कभी यापके अच्छा ही, आंसर है 7, 12, 6 6, 29, 11 और 23, 15, 14 यापर करेक्ट हैं अब हमने थर्ड पार्ट में ये प्रूफ करना हैं ये देखे न, A, B का आंसर डिफेंट है B, A का आंसर डिफेंट है तो अब आपने थर्ड पार्ट के रिखेंगे A, B from 1 or 2 लिफेंगे A, B को अगर आप 1 और B को 2 लिफेंगे लिफेंगे तो फिर आप लिफेंगे रिफेंगे from 1 and 2 shows A, B not equal to B 3rd part के लिए is A, B not equal to B, A के धररर के लिफेंगे A, B कांसर डिफेंगा वर B, A कांसर डिफेंट है वसाब ऐसे लिफेंगे 3rd part में A, B not equal to B, A के धररर अपने A, B not equal to B, A के लिफेंगे कुंप्लीट हो गया इंशाला कुश्चन अबर थार्टीन कल साथ करेंगी